आप देख रहे हैं यूट्यूब में इजी कुकिंग विद नास आज हम मतंजन बना रहे हैं स्वीट मतंजन तो इसके लिए हमने एक कप चावल लिए इसको हमने दस मिंट बिग होके रख दिये तो एक कप अदर पोना कप हमारे पास यह चीनी है यह टूटी फ्रूटी है यह ने खोप्रा गिरी है वादाम भिगोय है तो आप शुरू करते हैं लाप बाइल हो रहा है देखे पानी में चावल लाद बाइलर राभ टी-स्पून शिर्का डालने लंटीज को अलोंता इस नमक नमक नर अब इसके नदर हम चावल लाद यह और पार देंगे आप इसके अ रखोए तैस देमे का चावल नकॉण नकाल कोज़कों त्रुटाय की एक तक्रीन अधिया और देम फिलने को इसके अंदर अब ये अलाची डालेंगे दार चीनी ये दो लॉंग और ये इसको फ्राइ करेंगे साथ ही इसके अंदर अब हमने चीनी डाल देनी है दूर टाल देना इसके अंदर बदाम भी रखोके रखे है तो आप ने चीनी तारने तो अतार सकते है तो मैंने ऐसे ही डाल दी है जालें से अब छोआरें चावल दालेंगे जो बॉइल करके रखेंगे अब यह देखें पानी इसके अंदर जो चीनी का पानी है शीरा थोड़ा सा ड्राइ हो गया अब इसको हमने जाने ताम लगाना इसको इसको दम लगा देंगे इसको हमने 10 मेंट के लिए धाम लगा देना है तो मेडियम लो हमने इसकी आँज रखनी है अब देख देखें धर लगा देखते हैं तो जब दस्त छावल दम लगे थे अच्छे हो गया है अब इसके अनदर हमने केवडा डालना है केवडा वाटर अब इसके अंदर हम कलर डालेंगे यह ग्रीन कलर है यह रेड कलर है यह यलो कलर है अब इसके अंदर हमने यह चूटिक फ्रूटी डालनी है अब इसको हम दो मिंट के लिए दाम पे रख देंगे यह देखें चावल हो गए हमारे जबरदस से अब इनको हम नकाल लेते हैं यह बहुत जबरदस से हमारे यमी यमी से मतंजन रेड़ी हुए है चावल बहुत जबरदस बने हैं बहुत मज़े के तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करें दौाओं में याद रखें लाफिज